Hi friends, welcome to my YouTube channel. मैं KARAN आज आपको Digital Computer के टाइप्स बताने वाला हूँ। इससे पहले मैंने आपको पिछली वीडियो में टाइप्स ऑफ कंप्यूटर के बारे में बताया था। टाइप्स ऑफ कंप्यूटर थ्री टाइप्स के होते हैं, जिसमें हमारा एक एनालॉग कंप्यूटर था, सेकंड जो हमारा था वो Digital Computer था, एंड थर्ड हमारा Hybrid Computer था। ये मैंने आपको पिछली वीडियो में पढ़ाया है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो पिछली वीडियो में जाके इसको पढ़ सकते हैं आप। तो मैंने आपको एनालॉग के बारे में बता दिया है। सेकंड जो है वो हमारा Digital Computer है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया है। आज हमें पढ़ना है types of Digital Computer. Digital Computer के क्या-क्या टाइप्स होते हैं। सबसे पहला हमारा जो होता है Micro computer होता है। Digital Computer में सबसे पहले नंबर पर Micro computer, सेकंड नंबर पर हमारा है Mini computer, थर्ड नंबर पर हमारा Mainframe computer, फोर्थ पे Super computer. आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा है micro computer. That process of micro computer is very small, so that call is micro processor and device is called micro computer. Micro computer is single device. इसमें कह रहा है that process of micro computer is very small. Micro computer का जो प्रोसेस होता है वह बहुत ही छोटा होता है, so that call is micro process. तो इसके प्रोसेस को हम लोग Micro प्रोसेस कहते हैं। And, and device is called of micro computer, और जो इसकी डिवाइस होती है उसे हम Micro computer कहते हैं। Micro computer is single device. Micro computer जो हमारा होता है वह सिंगल एक डिवाइस, एक ही डिवाइस होता है। Micro computer सिर्फ एक डिवाइस होता है। जैसे कि हमारा एग्जाम्पल में हमने देखा है, एग्जाम्पल में हमारा लैपटॉप, आप लैपटॉप को देखिए, आप लोग लैपटॉप यूज करते होंगे तो वह एक सिंगल डिवाइस होता है। जैसे और एग्जाम्पल में ले लिया जाए तो हमारा मोबाइल भी हमारा एक सिंगल डिवाइस है। मोबाइल हो गया, फिर नोटबुक हो गया, जो डिजिटल नोटबुक होते हैं वो भी हमारे सिंगल डिवाइस है, Micro computer में वो आता है। अब हम देखते हैं सेकंड नंबर पर Mini computer. Mini computer क्या होता है? The, the processor of mini computer is very small but larger than micro computer processor. Mini computer is multi user device, generally use in company purpose. Mini computer में कह रहा है the processor of mini computer is very small. जो Mini computer का प्रोसेसर होता है उसका भी बहुत ही स्मॉल होता है, but larger than micro computer. But micro computer से थोड़ा बड़ा होता है ये Micro computer से। Mini computer is multi user device, generally use in company purpose. जो हमारा Mini computer होता है वह कंपनी, कंपनी में यूज होने वाले एक मल्टी यूजर डिवाइस होता है। जो कंपनी में बड़े-बड़े कंपनी होते हैं वहाँ पर वह यूज होता है। इसमें जो हमारा प्रोसेसर लगा हुआ था एम जेड लगता है। एम जेड, एम जेड का फुल फॉर्म होता है मेगा हर्ट्ज।
अब हम देखते हैं mainframe computer. Mainframe computer में कह रहा है the processor of mainframe computer is larger, it is multi user device, number of user more than mini computer, it is mostly use in the mathology. Mainframe computer में इसका प्रोसेस जो होता है वह बहुत बड़ा होता है। It is multi user device, और जो इसकी डिवाइस होती है वह मल्टी यूजर होती है, बहुत सारे लोग इसको यूज कर सकते हैं। Number of user is more than mini computer, और जो इसके यूजर होते हैं वह Mini Computer से ज़्यादा होते हैं। Mini Computer के जितने भी यूजर होते हैं उनसे ये ज़्यादा ही होते हैं। It is mostly use in mathology, यह मैथोलॉजी में हमारा ज़्यादातर यूज होता है। इसमें जो हमारा प्रोसेस लगा होता है वो एम आई पी एस होता है। एम आई पी एस इसका फुल फॉर्म होता है मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड। इसके प्रोसेसर आपने सुना होगा एम आई पी एस के बारे में, जो इसका प्रोसेसर होता है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं Super computer. Super computer क्या होता है? The processor of super computer is largest than other device, processing capacity is highest, it is multi user device, fastest calculating device, generally use in the nuclear science for calculating purpose. इस Super computer में कह रहा है कि इसका जो प्रोसेसर होता है वह बहुत ही बिगेस्ट होता है, बहुत ही बड़ा होता है इसका प्रोसेसर। इसका प्रोसेसर बहुत ही बड़ा होता है और ये बहुत तेज़ काम करता है। इसकी कैपेसिटी जो होती है बहुत हाईएस्ट होती है। It is multi user device, ये भी जो डिवाइस होता है इसको हम लोग बहुत सारे लोग यूज कर सकते हैं, मल्टी यूजर होता है। And fast calculating device generally use in nuclear science, ये ज़्यादातर करके न्यूक्लियर साइंस में लोग इसको यूज करते हैं कैलकुलेटिंग पर्पज़ के लिए। और इसमें जो प्रोसेसर लगा होता है उसको हम लोग फ्लॉप्स बोलते हैं। फ्लॉप्स का फुल फॉर्म होता है floating point operation per second. Super computer में हमारा एक टॉपिक है super computer in the world. इसमें हमें पूछा गया है कि जो हमारा फर्स्ट Super computer है पूरे वर्ल्ड में वो कौन सा है। तो ये हमारा एग्जाम में बहुत आता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो हमारा Super computer पूरे वर्ल्ड का सबसे पहला है उसे हम लोग क्रे बोलते हैं, इसका क्रे नाम है। Cray is the first super computer in the world, is made on 1975 and made by Seymour Cray. इसको जो बनाया था सेम्योर क्रे ने इसको बनाया था। अब हम एक और क्वेश्चन पूछता है कि इंडिया में सबसे पहले Super computer कौन सा बनाया गया था, तो आइए हम देखते हैं। The first super computer in India, India में जो हमारा सबसे पहले Super computer बनाया गया था उसका नाम था परम 8000। इसको परम 8000 भी बोलते हैं। पर is the first super computer in the India made on 1991, इसको 1991 में बनाया गया था। एंड मेड बाय विजय भटकर, इसे विजय भटकर जी ने बनाया था। Now is the working of Pune C-DAC company. Super computer जो हमारा परम 8000 बनाया गया था वो आज भी पुणे की एक कंपनी सी डेक जो कंप्यूटर बनाने का काम करती है, आज भी वहाँ पर हमारा ये Super computer यूज होता है। अगर ये भी पूछा जाए क्वेश्चन में कि हमारा जो Super computer पहला बना था जिसे विजय भटकर ने सन उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया था, वह क्या आज भी है? तो हाँ, वो आ, आज भी है, वो पुणे में स्थित है और सी डेक कंपनी में वह यूज होता है। ये हमारे Digital Computer के टाइप हो गए। ये हमारे Digital Computer इतने टाइप्स होते हैं, जिसमें हम लोग Digital Computer के टाइप्स में हम लोगों ने पहला पढ़ा था Micro computer, सेकंड हमने पढ़ा Mini Computer, थर्ड हमने पढ़ा Mainframe computer and fourth हमने पढ़ा Super computer. ये चार टॉपिक होते हैं Digital Computer के टाइप्स होते हैं। अब हम पढ़ेंगे Hybrid Computer. ये टाइप्स ऑफ कंप्यूटर का एक पार्ट है। मैंने आपको पहले बताया था कंप्यूटर में थ्री टाइप्स के होते हैं, एनालॉग Computer, Digital Computer और Hybrid Computer. मैंने आपको पिछले वीडियो में एनालॉग Computer और Digital Computer के बारे में बताया और इस वीडियो में मैंने आपको टाइप्स ऑफ Digital Computer, जिसमें हमारा Mini computer, mainframe computer, micro computer और Super computer, और फिर थर्ड नंबर पे हमारा जो आता है वो है Hybrid Computer. Hybrid computer में हमारा कह रहा है this is a combination of the both analog and the digital computer, it is mostly use in the hospitals. Hybrid computer जो हमारा होता है वह ज़्यादातर Digital Computer और एनालॉग Computer का कॉम्बिनेशन होता है। It, it is mostly use in hospital, या हॉस्पिटल में ज़्यादातर यूज होता है। इसका एग्जाम्पल में भी देख लीजिए है ECG machine, ultrasound machine, modem. Modem का full form modular and demodulator होता है। ये हो गया हमारा Hybrid Computer. अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर के बारे में कि कंप्यूटर की हिस्ट्री क्या है, सबसे पहला कंप्यूटर कौन सा बना था, उसे किसने बनाया था और किस सन में बना था। हम कल हिस्ट्री के बारे में सारे पढ़ेंगे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आपको आगे भी ऐसे वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thank you.